हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel educational Adda. दोस्तों, 17 दिसंबर को 1275 पोस्ट के लिए bihar daroga का जो दो शिफ्ट में पेपर हुआ था, आशा करता हूँ कि आप सबने इसमें अच्छा किया होगा। इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए सेकेंड शिफ्ट का आंसर की लेके आया हूँ। फर्स्ट शिफ्ट का पेपर एनालिसिस मैंने करवा दिया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो मैं कमेंट बॉक्स में फर्स्ट वीडियो का लिंक पिन कर दूंगा, आप वहां से डायरेक्ट उस वीडियो को देख लीजिएगा। इस वीडियो को देखने के बाद अपने मार्क्स को कमेंट कर मुझे बताइए, जिसका भी मार्क्स सबसे अधिक होगा उसका नेम मैं कमेंट में पिन कर दूंगा। तो चलिए अब सेकेंड शिफ्ट के पेपर को एनालाइज करते हैं। तो सेकेंड शिफ्ट का पहला क्वेश्चन मैथ का दिया हुआ है, मैं आप लोगों को इसका आंसर बता देता हूँ, इसे आप लोग खुद से सॉल्व करेंगे। तो क्वेश्चन दिया हुआ है, एक ठोस शंकु किसके जिसके आधार की त्रिज्या आर। तो सेकेंड शिफ्ट का पहला क्वेश्चन मैथ का दिया हुआ है, जिसका मैं आप लोगों को आंसर बता देता हूँ। तो क्वेश्चन है, एक ठोस शंकु जिसके आधार की त्रिज्या आर तथा ऊंचाई एच है, उसका कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C, pi r multiplies r plus under root h square plus r square. दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, कौन सी संस्था स्थानीय क्षेत्र प्रबंधन योजना यानी local area management policy LAMP विकसित करने के लिए तैयार है? तो इसका सही उत्तर है option number D, C R I R NEERI. अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, सुभाष चंद्र बोस द्वारा फॉरवर्ड ब्लॉक का गठन किया गया। तो सुभाष चंद्र बोस द्वारा फॉरवर्ड ब्लॉक का गठन उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में किया गया था। इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, पंजाब का ब्रिटिश साम्राज्य में विलय किस वर्ष हुआ? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अठारह सौ उनचास ईस्वी में। अगला क्वेश्चन इंग्लिश का दिया हुआ था, choose the appropriate passive voice of the following sentence from the options given below. People have seen wolves in the street. तो इसका सही पैसिव हो जाएगा wolves have been seen in the streets by people. दोस्तों जहाँ पे हैव रहेगा वो have been में बदल जाता है, एक्टिव वॉइस से जब पैसिव बनाते हैं, और जहाँ have been दिया हुआ रहेगा वो हैड बीन में चेंज हो जाता है। तो ये हैव दिया हुआ है तो have have been में बदल जाएगा। इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। दक्षिण अफ्रीका साथी लॉयड हैरिस के साथ मोलोरका चैंपियनशिप में युगल ट्रॉफी जीतकर एटीपी वर्ल्ड टूर पर अपना पहला खिताब किसने जीता? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option number A, Yuki Bhambri. अगला क्वेश्चन है, भारत के सबसे उत्तरी दिशा में निम्न में से कौन सा जैवमंडल भंडार स्थित है? तो सबसे उत्तर में दोस्तों कोल डेजर्ट है, तो सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जन जनगणना 2011 के अनुसार भारत में किस राज्य में जनसंख्या घनत्व सर्वाधिक था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, बिहार।
अगला क्वेश्चन दिया है, निम्नलिखित में से कौन सा जापान की मुद्रा का नाम है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी येन। जापान की मुद्रा का नाम येन है और चीन का युआन है। तो इसका याद रखिएगा, ये चीन का है युआन और येन जापान का। अगला क्वेश्चन है, मुद्रा का प्राथमिक कार्य क्या है? तो देख लेते हैं क्या दिया हुआ है। विनिमय का माध्यम, जी हाँ दोस्तों, मुद्रा विनिमय का माध्यम है। दूसरा मूल्य का मापक, हाँ दोस्तों, किसी भी वस्तु का मूल्य हमें मुद्रा से ही पता चलता है, तो ए तथा बी दोनों ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया हुआ, सर्वाधिक प्रचुरता वाला उत्पादन साधन है। तो दोस्तों सर्वाधिक प्रचुरता वाला उत्पादन भूमि होता है, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए भूमि। अगला दिया है, दो सेक्टर अर्थव्यवस्था प्रारूप में समग्र मांग होती है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option number D C plus I की। अगला है, जो बात लोगों से सुनी गई हो वाक्यांश के लिए एक शब्द है। तो यह हिंदी का क्वेश्चन पूछा गया था दोस्तों, तो लोगों के द्वारा सुनी गई बातों को जनश्रुति कहते हैं, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हिटलर का जन्म कहाँ हुआ था? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए ब्रुनोई में। अगला क्वेश्चन है, प्राकृतिक संसाधनों के दोहन से वस्तु का उत्पादन करने वाला क्षेत्र कहलाता है। तो यह प्राथमिक क्षेत्र में आता है दोस्तों, तो यह ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला है, राज्य विधान परिषद की न्यूनतम संख्या है। तो यहाँ पे दोस्तों ध्यान रखिए कि विधान परिषद का पूछ रहा है, विधानसभा का नहीं पूछ रहा है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी चालीस। न्यूनतम संख्या चालीस होती है, जबकि अधिकतम संख्या विधान सभा के वन थर्ड के से कम होती है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे तैरते द्वीपों का झील कहा जाता है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी लोकटक झील। अगला क्वेश्चन है, बिहार के निम्नलिखित में से कौन सा जिला स्वर्ण खनिजों के उत्पादकों की सूची में है? तो यहाँ पे दोस्तों सी तथा डी दोनों हो सकता है, क्योंकि मुंगेर में भी सोना प्राप्त होता है और वर्तमान में जमुई में भी मिला है। तो देखते हैं आयोग इसका क्या आंसर डिसाइड करती है, लेकिन फिलहाल तो जमुई और मुंगेर दोनों ही सही हो सकता है, तो इसे आप लोग अपने खुद से देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत छोड़ो आंदोलन के प्रस्तावक कौन थे? तो भारत छोड़ो आंदोलन के प्रस्तावक जवाहरलाल नेहरू थे, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। और इस, इस प्रस्ताव का समर्थन दिया था सरदार वल्लभ भाई पटेल ने, और भारत छोड़ो आंदोलन का आरेख महात्मा गांधी के द्वारा तैयार किया गया था, इसे याद रखिएगा। और भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में हुआ था। अगला क्वेश्चन है, किस मध्यकालीन संत के उपदेश अभंग में संकलित है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी तुकाराम। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा बहुलक संघनन बहुलकीकरण क्रियाविधि से बनता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी नाइलॉन। अगला क्वेश्चन है, प्रथम विश्व युद्ध के प्रभाव के रूप में महिलाओं ने नई भूमिका में प्रवेश किया क्योंकि क्योंकि दोस्तों उन्हें उन्होंने युद्ध काल में कारखानों, कार्यशालाओं और व्यापारिक प्रतिष्ठानों में काम करना आरंभ किया था। इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बिहार के निम्नलिखित जिलों में से किसमें आपको अधिकतम क्षेत्रफल में अति सघन वन मिलते हैं? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, पश्चिमी चंपारण में। अगला क्वेश्चन है, भारत में किस केंद्र शासित प्रदेश में 2011 में न्यूनतम जनसंख्या घनत्व रही थी? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह में। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के कौन से भाग में कल्याणकारी राज्य की संकल्पना है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सी गैस ओजोन परत के लिए हानिकारक है? तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन हानिकारक है दोस्तों, इसका सही उत्तर हो जाएगा option number B C F C. अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन मैथ का है दोस्तों, चौंसठ सौ का छः प्रतिशत प्रतिवर्ष की दर से ग्यारह फरवरी से सात जुलाई 2022 तक साधारण ब्याज क्या होगा? तो दोस्तों इसको सॉल्व करने पे आंसर निकलेगा एक सौ तिरपन दशमलव छः पैसा। इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला दिया हुआ है, अवसर की समानता से संबंधित अनुच्छेद है। तो दोस्तों समानता का अधिकार हमें चौदह से अठारह तक में दिया जाता है, जिसमें सोलह में यह दिया अवसर की समानता के बारे में बात की गई। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, फ्रांस का शासक लुई सोलहवां किस राजवंश से था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी बूर्बो राजवंश से। अगला क्वेश्चन है, रस संवेदी ग्राही डैश का पता लगाते हैं, तो वे स्वाद का पता लगाते हैं दोस्तों। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व और उसके प्रतीक की जोड़ी सही है? देख लेते हैं। पहला है मरकरी, एम आर दिया हुआ है, इसका एच जी होता है तो यह सही नहीं है। दूसरा है लेड, लेड पी बी से डोनेट डिनोट करते हैं, ये भी गलत है। सिल्वर, सिल्वर को ए जी से लिखते हैं, ये भी गलत है। जबकि सोडियम एन ए ये सही दिया हुआ है, तो इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सेंटियागो राजधानी है, तो यह चिली की राजधानी है दोस्तों, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एल नीनो का प्रभाव नहीं है। तो देख लेते हैं दोस्तों क्या क्या दिया हुआ है। पहला दिया भूमध्य रेखीय वायुमंडलीय परिसंचरण में विकृति उत्पन्न कर देती है, यह बिल्कुल सही दिया हुआ। यह समुद्री जल के वाष्पन में अनियमितता उत्पन्न कर देती है, यह भी सही दिया हुआ। तीसरा दिया है इसके कारण समुद्र में मछलियों की संख्या कम हो जाती है, यह भी सही है। हाँ दोस्तों, ये इसमें मछलियों की संख्या इसलिए कम हो जाती है क्योंकि यह काफ़ी तापमान को बढ़ा देता है, जिससे बहुत मछलियाँ मर जाती है। चौथा ऑप्शन दिया हुआ है यह पेरू तट के जल का तापमान कम कर देती है, नहीं यह पेरू तट के जल के तापमान को बहुत ही ज़्यादा बढ़ा देती है, तो इसका ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, यूनेस्को का मुख्य कार्य है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, शिक्षा, विज्ञान व संस्कृति में अंतर्राष्ट्रीय सहयोग द्वारा शांति की स्थापना करना। अगला क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार में कौन सा जिला न्यूनतम साक्षरता दर वाला जिला है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पूर्णिया। अगला क्वेश्चन है, दूरी समय ग्राफ का ढाल देता है, तो दूरी और समय का ग्राफ जो होता है दोस्तों, वो जो इसमें जो ढाल होता है वो चाल को बताता है, ये हमारा चाल को बताएगा। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, चाल। अगला क्वेश्चन है, काला शोक किस राजवंश से संबंधित था? तो यह शिशुनाग वंश का था, इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, तांबे की वस्तुएं अपनी चमक खो देती है और हरे रंग की परत बनाती है, जो है वह क्षारीय कॉपर कार्बोनेट होता है, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति पद के चुनाव के लिए जमानत राशि है, तो यह पंद्रह हजार है दोस्तों, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है, कौन सी कंपनी ने भारत में प्रथम इलेक्ट्रिक कार लॉन्च की थी? तो वो टाटा ने लॉन्च की थी, सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, लाल लेटेराइट मिट्टियाँ किस फसल के लिए अधिक उपयुक्त है? तो यह काजू के लिए अधिक उपयुक्त है, सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, द्रव अवस्था से गुजरे बिना गैसीय अवस्था का सीधे ठोस अवस्था में परिवर्तन कहलाता है, तो यह निक्षेपण कहलाता है, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, निक्षेप। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, पी आर श्रीजेश और सविता पुनिया ने समान खिताब जीते, किस खेल से संबंधित है? तो यह हॉकी से संबंधित है दोस्तों दोनों, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, हॉकी। अगला क्वेश्चन है, रुधिर कणिका जो रक्त के थक्का निर्माण में सहायक होता है वे है, तो वे प्लेटलेट्स होते हैं दोस्तों, इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, जब संवैधानिक संशोधन का विधेयक राष्ट्रपति के पास जाता है तो वह तो वह दोस्तों अपनी स्वीकृति देने के लिए बाध्य होता है। संविधान संशोधन के, के विधेयक पे राष्ट्रपति अपनी स्वीकृति देने के लिए बाध्य होता है, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अपनी स्वीकृति प्रदान करने के लिए बाध्य है। अगला क्वेश्चन है, भारत में नागरिक उड्डयन मंत्रालय द्वारा हाल ही में विमान क्षेत्र में विमानों को बढ़ाने के लिए कौन सा विधेयक पेश किया गया है? तो यह विमान मौसादा अधिनियम 2023 पास किया गया है। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ऊष्मागतिकी यानी कि थर्मोडायनेमिक्स के द्वितीय नियम का तात्पर्य है कि, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, किसी ऊष्मा ईंधन की दक्षता 100% नहीं हो सकती है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस कारण से मांग गई, मांगी गई मात्रा में वृद्धि व कमी होगी? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, संबंधित वस्तुओं की कीमत में परिवर्तन से। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति को जानकारी देने के संबंध में प्रधानमंत्री के कर्तव्य से संबंधित है? इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी, अनुच्छेद 78। अगला क्वेश्चन है, क्रिकेट विश्व कप 2023 फाइनल के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी है दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया ने विश्व कप 6 विकेट से जीता और वह भारत को हरा के जीता था। अगला क्वेश्चन है, मैथ का क्वेश्चन है, आंसर बता देता हूँ दोस्तों, इसका आप लोग सॉल्व कर लीजिएगा। 6 सेंटीमीटर किनारे वाले एक घन की विपरीत फलकों को काले, लाल एवं हरे रंग से रंगा जाता है और 1 सेंटीमीटर के घनों में काटा जाता है। तब उन घनों की संख्या जिनकी केवल एक फलक रंगीन है जो कि लाल है वह है। इसे जब सॉल्व करेंगे दोस्तों तो 32 आएगा आंसर, इसका सही उत्तर हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन है, हिंदी का क्वेश्चन दिया हुआ है, पार्श्व पाश युग्म शब्द का सही अर्थ है। इसका सही अर्थ होता है बगल बंधन। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, किस शहर ने 15वें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2023 की मेजबानी की है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों, यह डरबन में किया गया था। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, डरबन। अगला क्वेश्चन दिया हुआ था, पॉलीसाइथेमिया में किस प्रकार की कोशिकाओं की संख्या अधिकाधिक हो जाती है? तो यह एरिथ्रोसाइट की होती है, जिसे आरबीसी भी कहते हैं, एरिथ्रोसाइट को आरबीसी कहते हैं। इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, सोडियम यौगिक का नाम बताइए जिसका उपयोग कठोर जल को मृदु करने के लिए किया जाता है। तो यह दिया हुआ है दोस्तों सोडियम यौगिक, तो इनमें से किसमें सोडियम यौगिक है? तो धोवन सोडा में सोडियम यौगिक है, बाकी किसी में सोडियम यौगिक नहीं है। तो इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, धोवन सोडा, जिसका फॉर्मूला होता है Na two C O three. अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस संगठन ने सारथी मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? तो यह सेबी के द्वारा लॉन्च किया गया है दोस्तों। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सेबी। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, CANSO civil air navigation services organisation Asia Prashant सम्मेलन 2023 कहाँ आयोजित किया गया था? तो यह बाली में आयोजित किया गया था, जो कि इंडोनेशिया की राजधानी है। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, निम्न में कौन से राज्य के उच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार हैं? तो देख लेते हैं कौन कौन से हैं। प्रारंभिक क्षेत्राधिकार, जी हाँ, यह राज्य के उच्च न्यायालय का है। दूसरा अपील क्षेत्राधिकार, यह भी है। उसके बाद निरीक्षक क्षेत्राधिकार, यह भी है। परामर्श संबंधित क्षेत्राधिकार, ये नहीं है दोस्तों, ये सुप्रीम कोर्ट का क्षेत्राधिकार है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, एक, दो और तीन। अगला क्वेश्चन है, सूची एक का सूची दो से मिलान कीजिए और दिए गए कूटों में से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो देख लेते हैं, ग्राम पंचायत का गठन, ग्राम पंचायत के बारे में अनुच्छेद चालीस में दिया हुआ है, तो इसका हो जाएगा अनुच्छेद चालीस। दूसरा है एक समान नागरिक संहिता, तो एक समान नागरिक संहिता दोस्तों इसका ये अनुच्छेद चौवालीस में दिया हुआ है, तो ये हो जाएगा अनुच्छेद चौवालीस। कृषि और पशुपालन इसका अड़तालीस में दिया हुआ है, इसका हो जाएगा दो। न्यायपालिका और कार्यपालिका का पृथक्करण ये दिया हुआ है पचास में अनुच्छेद, तो इसका हो जाएगा एक। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा तीन चार दो एक। तो ये ऑप्शन ए में दिया हुआ है तीन चार दो एक, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत के त्रिविवर्तनिक विभाजन का भाग नहीं है? तो पश्चिमी और पूर्वी घाट त्रिविवर त्रिविवर्तनिक विभाजन का भाग नहीं है दोस्तों, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है, पेलेग्रा रोग किस विटामिन की कमी से होता है? तो पेलेग्रा बी थ्री की कमी से होता है, जिसे नियासिन या निकोटामाइन भी कहते हैं, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, बंगाल की खाड़ी के सहारे तटीय मैदान का विभाग है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कोरोमंडल तट। अगला क्वेश्चन है, पालर पानी है, पालर पानी वर्षा जल को कहते हैं, इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चौंसठ नंबर क्वेश्चन भी मैथ का है, इसका सही उत्तर बताता हूँ दोस्तों, इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी है, आप लोग खुद से सॉल्व कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत भारत में निर्वाचन आयोग का गठन किया गया? तो दोस्तों निर्वाचन के बारे में भाग पंद्रह में दिया गया है, जो कि 324 से तीन सौ उनतीस तक इसकी चर्चा की गई है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद 324। अगला क्वेश्चन है, भारत में स्थानीय शासन विषय है, यह राज्य सूची में आता है, इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, व्यक्ति जो देशबंधु के नाम से भी जाना जाता है वह है, देशबंधु चितरंजन दास को माना जाता था, कहा जाता है, इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन इंग्लिश का दिया हुआ है, इसको भी देख लेते हैं। Choose the correct form of direct narration from the given sentences. तो नरेशन बनाने को कह रहा, इसमें दिया गया he asked me if I had seen him anywhere. इसका सही उत्तर हो जाएगा option number A, he said to me have you seen him anywhere. अगला क्वेश्चन है, सरकारिया आयोग संबंधित है या केंद्र और राज्य के संबंधों से संबंधित है दोस्तों? इसकी सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा पादप हार्मोन वृद्धि का संदमन करता है? तो संदमन का अर्थ होता है दोस्तों उसमें रोकना, उसको प्रतिबंधित करना। तो पौधों में एब्सिसिक एसिड होता है जो कि पौधे की वृद्धि को स्पंदन करता है। इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। इसे ए बी ए एसिड भी, ए बी ए केमिकल भी कहते हैं या हार्मोन। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है तो यह उनतीस अगस्त को मनाया जाता है। इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी। अगला है, निम्नलिखित में से किसकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा नहीं की जाती है? तो लोकसभा के अध्यक्ष की नियुक्ति नहीं की जाती है दोस्तों, लोकसभा के अध्यक्ष की नियुक्ति लोकसभा के उपाध्यक्ष के द्वारा की जाती है। इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कर्पूरी देवी एक ख्यातनाम कलाकार डैश पेंटिंग से संबंधित है, तो यह मधुबनी पेंटिंग से संबंधित है। इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है, 301 से 400 सीसी श्रेणी में 2023 Indian national motorcycle racing championship किसने जीती है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, राजीव सेतु ने जीती है। अगला क्वेश्चन है, जब एक पत्थर के टुकड़े को एक धागे से बांधकर क्षैतिज वृत्ताकार पथ पर घुमाया जाता है तो पत्थर के टुकड़े का वेग किसी बिंदु पर होगा। तो दोस्तों जब किसी भी ऑब्जेक्ट को एक सर्कुलर पाथ में घुमाते हैं और जिस पाथ पे छोड़ते हैं वहाँ से वो टेंजेंशियल निकल जाता है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, उस बिंदु पर वृत्ताकार पथ से स्पर्शीय रेखा यानी कि टेंजेंशियल लाइन के अनुदिश वो बाहर की तरफ निकल जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन रैयतवाड़ी व्यवस्था का प्रतिपादक था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option number B, Thomas Munro. अगला क्वेश्चन है, भारत में सूक्ष्म वित्तीय कंपनियों जो कि गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियां का एक प्रकार है का विनियामक प्राधिकरण कर, कौन करता है? तो इसका प्राधिकरण दोस्तों आरबीआई करता है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, भारतीय रिजर्व बैंक। अगला क्वेश्चन है, रुधिर वाहिका जो कि एकल एंडोथीलियम स्तर से निर्मित होती है वह है, इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी केशिका, जिसे कैपिलरी भी कहते हैं। अगला क्वेश्चन दिया है, डीआरडीओ का सर्वत्र क्या है? तो यह दोस्तों एक प्रकार का मोबाइल सेतु निर्माण प्रणाली सुविधा है, तो इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, global gender gap report dash के द्वारा जारी की जाती है, तो यह वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा जारी की जाती है, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, ऑपरेशन फ्लड का संबंध है, इसका सही उत्तर हो जाएगा दूध के उत्पादन से, ऑप्शन नंबर सी सही। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य में श्रव्य आवृत्ति की पसार है, तो मनुष्य दोस्तों 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज तक की ध्वनि को अपने कान द्वारा सुन सकता है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज तक की ध्वनि को सुन सकता है। अगला क्वेश्चन मैथ का दिया हुआ है दोस्तों, मैं आप लोगों को आंसर बताता हूँ। रोहन ने पच्चीस रुपये वास्तविक मूल्य के 450 शेयर समतोल मूल्य पर खरीदता है। यदि वह वर्ष के अंत में 675 रुपये लाभ कमाता प्राप्त करता है तो लाभांश की दर है। इसको सॉल्व करने में 6% आंसर आएगा, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है, सबसे अधिक प्रयोग करने वाला ज्वर रोधी दवा है, तो पैरासीटामोल है, इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी। अगला है, निम्न में से कौन एक गैर सदस्य के रूप में संसद के किसी भी सदन की कार्रवाई में भाग ले सकता है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, भारत का महान्यायवादी, जिसे अटॉर्नी जनरल भी कहते हैं, यह किसी भी सदन का सदस्य नहीं होता है किंतु दोनों सदन में ये भाग ले सकता है। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, सूची एक को सूची दो के से सम्मिलित कीजिए। तो देख लेते हैं, पहला दिया कालीबंगा जो कि राजस्थान में है, इसका हो जाएगा तीन। सुरकोटदा, सुरकोटदा जो कि भुज कच्छ में जो कि गुजरात में, इसका सही उत्तर हो जाएगा बी। कोट दीजी जो कि सिंध में है, तो इसका दो का हो जाएगा सी। और बनवाली या हरियाणा में है तो डी का हो जाएगा चार। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा तीन एक दो चार, तीन एक दो चार जो कि बी ऑप्शन में, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दिया है, गंगा डेल्टा का सबसे उत्तरी बिंदु है, तो फरक्का दोस्तों जो कि मालदा डिस्ट्रिक्ट में पड़ते हैं, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी फरक्का। अगला क्वेश्चन है, सामान्य दृष्टि के वयस्क के लिए नेत्र का निकट बिंदु होता है, तो सामान्य दृष्टि के निकट बिंदु 25 सेंटीमीटर होता है, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी।
अगला है, पूर्वी द्वीप समूह की खोज किस पुर्तगाली नाविक ने की थी? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा वास्को डी गामा ने। अगला क्वेश्चन, सीमांत उपभोग प्रवृत्ति एमपीसी की परिभाषा है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option number B del C by del Y. अगला दिया है, दिहांग दर्रा भारत के डैश राज्य में स्थित है, तो यह अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी। अगला दिया है, पादप जिसका उपयोग बायोडीजल के रूप में किया जाता है उसको पहचानिए और सही विकल्प को चुनिए। तो देख लेते हैं कौन कौन सा। करंज, जी हाँ, यह बायोडीजल का एक विकल्प है। महुआ का तेल से भी बायोडीजल बनाया जाता है, जेट्रोफा से भी और अरंडी से भी। इसका सही उत्तर हो जाएगा option number D, A, B, C एवं डी। अगला क्वेश्चन है, हून किस भारतीय राज्य में मनाया जाने वाला एक सांस्कृतिक त्यौहार है? तो यह मणिपुर में मनाया जाता है दोस्तों। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है, एक पूर्ण प्रतिस्पर्धी बाजार में निम्नलिखित विशेषताएं हैं। तो देख लेते हैं कौन कौन सी विशेषताएं हैं। पहला दिया हुआ है, बाजार में बड़ी संख्या में खरीदार और विक्रेता शामिल है, यह सही दिया हुआ है। दूसरा, सभी फर्म समरूप वस्तुएं बनाती है, यह भी सही दिया हुआ है। तीसरा दिया है, प्रत्येक खरीदार और विक्रेता एक मूल्य लेने वाला, यह भी सही दिया है दोस्तों। तीनों ऑप्शन सही दिया हुआ है। इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, एक, दो और तीन। अगला क्वेश्चन दिया है, एज ऑफ टाइम निम्नलिखित में से किस हस्ती की जीवनी है? तो यह कल्पना चावला की जीवनी है। इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, किसी वस्तु के बल व त्वरण के बीच का संबंध दिया जाता है। तो यह दोस्तों बल और त्वरण का संबंध न्यूटन की गति के दूसरे नियम जो कि F is equal to M A संवेग संरक्षण का सिद्धांत होता है। इसमें अगर मास एक के जी हो तो F is directly proportional to A जो कि त्वरण होता है। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, न्यूटन की गति के द्वितीय नियम द्वारा। अगला क्वेश्चन है, दुर्गावती जलप्रपात बिहार के डैश जिले में स्थित है। तो यह कैमूर जिले में स्थित है। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, मैथ का क्वेश्चन है, आप लोगों को मैं आंसर बता देता हूँ। एक खाली टैंक को ए छः घंटे में तथा बी आठ घंटे में भरता है। यदि दोनों पाइप एक साथ खोल दिए जाए तो दो, दो घंटे बाद पाइप ए बंद हो जाता है, तो पाइप बी को शेष टैंक को भरने में कितना समय लगेगा? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, तीन पूर्णांक एक बटे तीन घंटा। अगला क्वेश्चन है, दवाओं के आयात, नई दवाओं की मंजूरी और क्लिनिकल परीक्षणों पर नियामक नियंत्रण रखना किसका मुख्य कार्य है? तो यह सी डी एस सी ओ का मुख्य कार्य है। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और आज का हमारा आखिरी क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा क्षेत्र सार्वजनिक क्षेत्र का उदाहरण है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, रेलवे। बाकी टिस्को, रिलायंस इंडस्ट्रीज और हिंदुस्तान यूनिलीवर ये प्राइवेट सेक्टर का उदाहरण है।
तो दोस्तों, ये था हमारा bihar daroga के सेकेंड शिफ्ट का आंसर की। अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर हमसे जुड़ जाएं। और आपने अगर पहला वीडियो नहीं देखा है फर्स्ट शिफ्ट का, तो आप मैं उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के कमेंट में पिन कर दूंगा, आप लोग वहां से डायरेक्ट जाके देख सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।